हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल पसल मेनिया अवित अंकुर में है जैसा कि IBPS PO की नोटिफिकेशन में IBPS PO मेंस रिजल्ट का जो टेंटिटे मन्थ मेंशन था वो दिसंबर का मन्थ था और दिसंबर लगबग जाने वाला है आज सटैर्डे है तीस तारिक तो ज लग जाएगा तो दो कोश्चन मैक्समम कमेंट्स में देखने को मिले IBPS PO के रिगार्डिंग पहला कोश्चन है कि IBPS PO के नोटिफिकेशन के एकॉर्डिंग तो इनको दिसंबर मन्थ में IBPS PO मेंस का रिजल्ट देना चाहिए था लेकिन लगबग ये दिसंबर का मन्थ भी ल अगर आप पिछले साल का IBPS PO नोटिफिकेशन पुठा कर देखोगे तो पिछले साल के नोटिफिकेशन में भी IBPS PO मेंस रिजल्ट का जो टेंटिटिव मन्थ था वो दिसंबर का महीना था लेकिन इन्होंने रिजल्ट कब दिया था पांच जनवरी में दूसरा कोश्चन कि कहीं ऐसा ना हो कि रिजल्ट जब भी आएगा उसके बाद इंटरिव्यू के लिए कम समय मिले तो ऐसा बिलकुल नहीं है पिछले साल पांच जनवरी में IBPS PO मेंस का रिजल्ट आया था और IBPS PO के जो इंटरिव्यू कंटक्ट हुए थे वो फरवरी के महीने में हुए थे मतल जन्द सर्प्राइस कर चुका है तो IBPS कब क्या सर्प्राइस दे दे हम सबको नहीं पता है तो अगर आपको लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि रिजल्ट के बाद इंटरिव्यू के लिए कम समय मिले तो यहीं मान कर आप इंटरिव्यू के त्यारी कीजिए क्योंकि अब वो समय नहीं रहा है कि आप IBPS PO के रिजर्ड के इंतिजार में समय दें क्योंकि आप लगबग 2 मेने के समय दे चुके हैं और IBPS वही next week next week बाला गेम खेल रहा है पता नहीं उनका next week कब खतम होगा इसलिए अब अपना पूरा focus जो exams आपके होने बाले हैं उनमें और interview के तयारी में लगा दीजिए और जैसा कि IBPS PO के exam को लगबग 2 मेने के समय होने जा रहा है तो अगर आपको IBPS PO mains के attempt याद हैं तो comment पे आप ज़रू mention कर दें मिलते हैं पर नेस वीडियो में जब तक के लिए धन्यवाद